तो अभी अव्यक्त को मैं जाओंगी लेने 1130 उससे परे थोड़ा भी टाइम है तो मैं क्या करी थी काफी दिनों से सोची थी कपड़ करने का क्योंकि एक यह दो महीने बाद ऐसा होता है कि वह उपर नीचे कपड़े करते करते खाब होई जाता है तो आज मैं और नाइस करने अभी इस दूसरा शेफ नहीं अव्यक्त है तो बस अभी अव्यक्त के कपड़े सारे अरेंज कर तो भी इमें बास्केट खाइद के लाइन नहीं है यह वाली आप लिए 139 की इसमें दो निकले हैं यह दो कर से निकले तो इसमें मैं सोच्रिव की अव्यक्त के निसमें तो जिसे छोटे कपड़े रहते हैं वेस्ट रहती हो रख दूँगी और इसमें सारी लोवर यह निकल रख दूँगी ताकि मिलते टाइम जब निकालो ना तो अराम से मिल जाया हो जाते हैं तो चली अभी यही में को टाइम मिला तो मैंने का कि काफी दिन से सोच रही थी वीक मेरी यह मैं फिर बाद में रात को करूंगी जब अविक्स हो जाएगा तो ज़िए फटा-फट निप्टा देते हैं कर देख के काम तो आज मौसम भी अच्छा है दूप निकली यह पहले मुंबई में कंटीन्यू बारिश हो रही थी पर अब क्या तीन या चार दिन से बार अब फटी में 20-25 प्रेट अपना सारा यह निप्टा देती हूं कबड़ नहीं सके पीजिलाश शेल्फ नहीं से मैंने अविक के तो यह भी मुझे पूरे अभी टॉइस रखे में तो यह भी मुझे पूरे अभी अरेंज कर दूंगी तो यह अब वैसे टॉइस के मामले में क्या अविक भी पूरा ध्यान रखता है वह फूरे अपने टॉइस ना ओउपनी यह रखता है उसको पता है कि मुझे यह तो यही रखना है वह प्लेस डिसाइट की विए टॉइस की भी मैं टो टेन इदर रहेगी सीमें। मिक्सर एक आप है आप है है जो आप है है कि अट आप है कि तो अभी आजे मार्केट गए थे तो वहां से पैनेपल लेके आए थे तो मैंने अभी कट किया और अभी आपर मार्केट में मुंबई में पायनेपल आ रहे हैं काफी तो और तेस्ट भी अच्छा था मीठे थे काफी पैनेपल तो वहीं हम लोग खा रहे थे तो शुट कर अब बारिष में लास्ट वर्चा दिन से आज ही बारिष होगे तीटेश और अभी हो रहे हैं 1045 1130 अभी प्राइगा है फोग सब्सक्राइब बारिष रुच जाए अभी बलिए कल अभी हम लोग महां कैसे अभी सिले के उपन लेग हमाई के नस्की किया थाने वेस्ट में कि टैडि बलिए को ट yaptया वा तो मैंने इसके अदधर यहां पर हें काड़े है सलोटिक से यहां भीरेंचाइब बदफागें से टखरा रहें हो शयकित गुषफ टखरा लग रहें हैं कि अब को लोग की साइस का आी काड़िक तो चलिए भी मैं बना रहे हूं लंच में कद्दू कटिंग कर रहे हूं तो इक कद्दू वैसे को मैं हल्वा बनाने के लेकर आई थी पर अब हल्वे का टाइम में और आज कुछ मुझे सब्जी को अप्शन भी नहीं दिख रहा था तो इसके में फटाफट सोची कद्दू बना देते हूं जल्दी भी बन जाएगा और साथ में थोड़ी सी डाल बना दूंगी सुखी सब्जी ना तो फिर डाल का कॉंबिनेशन अच्छा लगेगा तो मैं भी फटाफट कर लेती हूं कि अधुके यहां मे धोड़계 कर्दू कात रहे पासं में आता है आग dil कर्दी लिए था गलवा पसन ने वैसे वी खने मुझे अच्छा लगधा आकक डूत मगे शीना यह और यह विसमें पसंद्य आब उन इसको कर्ड़ों करना है उन्हों प्द हम सब्सव्जीकिसीं चता अब हो गई है तो अब ही तैसे की कद्दू की सूखी सब्जी तो मैंने पहले बीदे अपको बताया कि सारी सूखी सब्जी हम लोग सर्सो के तिल में बनाते और सर्सो का तिल मेरा बहुत अच्छे से गरम हो गया है है तो कि सब्जी बिद्ध को कद्दू की सब्जी दाने करने का और कडि में इन दो में अच्छा है तो इसी से सारी खुष्वम Attorney तेस्ट आता है तो चलिए भी स्टार्ट करती मेरा ओल अच्छे से हो गया इधर मैंने कद्दू दो लिया अपना थोके रख लिया इधर मैंने प्याज काट लिया है बारीक-बारीक अपना जो भी रखते हैं मैं थोड़ा सा अजवाइन दाल दूंगे परले फिर मित्थी दाना अब मैं इसमें दालेंगी बेसिक मसाले हल्दी लालमेज और नमक बनिये पाउबर में इसमें दाल देंगे अब बस प्याज के साथ हम ये मसालों को भूनने देंगे अच्छे से ताफि ये भी पगजा है और के बाद हम अपना कद्दू डाल देंगे मसाला देखे अच्छे से हो गया अपना अब मैं इसमें डाल देंगे तर्दू कर्दू कर्दू कर दिया तो इस कद्दू की सब्जी में हम खुछ भी पानी आड़नी करेंगे ये अपने पी स्टीम में पकने देंगे तो इसका टेस्ट अच्छा आता है और ये भी अरूंड बीस में ले लेगी और ये अरूंड तो तब तक ये सॉफ्ट हो जाएंगे इसको मैश कर दूंगी कद्दू को तर्मारे कद्दू की सब्जी रेडी हो जाएगी और तदी तब तक मैं आठा गूंद लेती हूं क्योंकि फिर अभी आने वाला है और पारिश भी अभी रुख गई है सबसे ची बात है और आज क् मैं घर पे ही है कल संदे था तो ओफिस गयते तो आज वो घर पे ही है आज जे माच तो इसलिए आज मैं थोड़ी फ्रिय हूं लएक इतना थोड़ा लेट-लेट काम चल रहा है तो अभी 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 कले ने आजे मी जाएंगे तक मैं आठा गूंद देती हूं फिर अभी त आठा गूंद देती पहले में फिर मिलती आप लोगों से तो अभी बस मैंने आठा गूंद लिया है और थोड़ा सा कद्दू का और सौफ्ट होने का बेट करें इसको मैंश कर दिंग अच्छे से कमाई रेडी हो जाएगी सब्जी आजकल कि और आजकल क्या है यहां पर लगनी सथा घर में तो पॉसिबल नहीं है तो बहार जाके ना नीचे हमाई ससाइटी के गार्डन है वहां पे ना काफी पेड़ पॉदे लगे और यहां तो कोकोनेट का लगाएंगे और हमारे अलड़ी घर में भी एक लगाए दिखते हैं यह देखिए यह थोड़ा पानी डालते तो देखिस कितना बड़ा हो गया यह कोकोनेट का और यह हमारा हल्दी का है कच्छी हल्दी चांगे किद्धिक इसको चमें लगाना पड़ेगा तो मैं सोचई कि अनधुद्व्यक्त के तो मैं यह सोचई कि हम इसको इसको स्कूल में दिया यह देसरह के कि वहां पे भी प्रॉपर गार्डन है और है तो इस दम सोचेस के स्कूल में दे देंगे यह फिर स्कूल में पॉसिबल नहीं हुआ टाइम नहीं मिला इतना तो फिर हम यहां सोसाइटी में लगा देंगे यह वाला भी तो कफी अच्छा बड़ा हो गया यह वाला तो पैनेप कि नहीं में पुमेश को दूंगे वैसे घर आते ही अव्यों बाते करते हैं शेतानी करते हैं पर उसने देख लिया कि आज ममा ने कैमरा पकड़ रखा है तो इसले वह एकदम से शान्त हो गया और फिर वह सीद अपने वही बरून के पास गया तो खेलने लग दिया था उसके साथ और बस उसके बाद हम लोग सेख बाइ बाइ देने ख्लोग में